जय माता दी। vaishno devi से जुड़ी हर लेटेस्ट जानकारी जानने के लिए सब्सक्राइब करें Devotional Point और बेल आइकन भी ज़रूर दबाएँ।
जय माता दी। Devotional Point आप भक्तों का एक बार फिर से नई और ताज़ी वीडियो में हार्दिक स्वागत करता है। अगर आप भक्त श्री माता vaishno devi yatra पर दर्शन करने के लिए आ रहे हैं पवित्र नवरात्रों के समय, जो कि 26 सितंबर से शुरू हो रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए ज़रूर है। आपको जानना चाहिए कि कितनी ज़्यादा भीड़ इस समय यात्रा पर देखने को मिल सकती है नवरात्रि के दौरान, कहाँ आप रुक सकते हैं, क्या-क्या व्यवस्थाएं आपको श्राइन बोर्ड की तरफ से मिल जाएगी। साथ ही हम जानते हैं कि श्राइन बोर्ड की तरफ से अभी कितनी तैयारियां कर ली गई हैं माता रानी के भवन पर। तो वीडियो में तक बने रहें। अगर आप भक्तों की जानकारी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को बाकी भक्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो बढ़ते हैं वीडियो में आगे। माता रानी की पवित्र यात्रा पर आने वाले भक्तों को नवरात्र में ऐसा ही मनमोहक नजारा देखने के लिए मिलता है। कटरा में भव्य सजावट देखने के लिए मिलती है। वहीं माता रानी की पवित्र यात्रा पर आने वाले भक्तों की संख्या में बहुत ही ज्यादा इजाफा देखने को मिल सकता है, यानी कि बहुत ही ज्यादा भक्तों की संख्या हमें देखने के लिए मिल सकती है। अनुमान की माने तो लगभग पचास हजार भक्त प्रतिदिन नवरात्रि में दर्शन करने के लिए आ सकते हैं और ये आंकड़ा कहीं ना कहीं और भी ज्यादा बढ़ने की उम्मीद है। तो कहीं ना कहीं अगर आप माता रानी की पवित्र यात्रा पर आ रहे हैं तो सबसे पहले आप यात्रा पर्ची बुक कर लें। अगर आपके पास यात्रा पर्ची नहीं होगी तो कहीं ना कहीं आप भक्तों को बहुत दिक्कत आने वाली है। अगर आप माता रानी की पवित्र यात्रा पर आते हैं, अर्धकुंवारी मंदिर परिसर में दर्शन करना चाहते हैं तो वहां पर भी आपको ऐसी भव्य सजावट देखने के लिए मिलेगी। सजावट के साथ साथ यहाँ पर भीड़ भी बहुत ज़्यादा देखने के लिए मिलती है, इसी वजह से ही दर्शन में समय भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा लगता है। यानी कि अर्धकुंवारी मंदिर परिसर में आते हैं तो यहाँ पर दर्शन करने के लिए आपको दो दिन या फिर उससे भी अधिक का वेटिंग टाइम देखने के लिए मिल सकता है। ये बहुत ही आम बात है। कटरा में आने के बाद आपको बड़े-बड़े पंडाल देखने के लिए मिल सकते हैं, जहाँ पर माता रानी के भजन कीर्तन चौबीसों घंटे सातों दिन चलते रहते हैं। जब तक माता रानी के नवरात्रे हैं तब तक तो कम से कम चलते रहते हैं। भव्य झांकी आपको कटरा में देखने के लिए मिलती है। वहीं अगर आप माता रानी के भवन की बात करें तो भवन पर भव्य सजावट नौ के नौ दिन देखने के लिए मिलती है। ये सजावट नवरात्रि से लगभग दो दिन पहले ही शुरू हो जाती है और कुछ इसी तरीके से ही एमिल कंपनी के कार्यकर्ता बहुत ही मेहनत के साथ में, लगन के साथ में माता रानी के पवित्र भवन को सजाते हैं। और ये सजावट लगभग हर दूसरे तीसरे दिन चेंज भी की जाती है, यानी कि पूरे नवरात्रि की बात करें तो दो बार ही सजावट चेंज की जाती है। तो माता रानी के भवन पर कुछ ऐसे ही भव्य नज़ारा आप देख सकते हैं अगर आप नवरात्रि में आते हैं। वहीं अगर आप भक्तों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आ रही है तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए अपना सहयोग दिखाना ना भूलें। अगर आप माता रानी के भवन पर दर्शन करने के लिए आ रहे हैं नवरात्रि के समय ही तो जरूर कमेंट में बताएं। अगर आप पहले ही दर्शन कर चुके हैं तो आप अपना अनुभव भी कमेंट में बताना ना भूलें। माता रानी के भवन पर आते हैं तो आपको भव्य झांकियां देखने के लिए मिलती हैं। कहीं प्रभु श्री राम देखने के लिए मिलते हैं तो कहीं सीता माता, कहीं हमारे भोलेनाथ, कहीं पार्वती माता। तो कुछ इसी तरीके से यहाँ पर भव्य भवन को सजाया जाता है, माता रानी की पवित्र यात्रा को सजाया जाता है। श्राइन बोर्ड की तरफ से किसी भी तरीके की यहाँ पर ढिलाई नहीं बरती जाती है। अगर आप बात करें माता रानी के भवन पर आने वाले भक्तों को दर्शन की तो यहाँ पर कहीं ना कहीं भक्तों को दर्शन करने में दो से ढाई घंटे या फिर उससे भी अधिक का समय लग सकता है।
हालांकि इस बार तो यही अनुमान लगाया जा रहा है कि पचास हज़ार भक्त अगर प्रतिदिन आते भी हैं यात्रा करने के लिए तो कहीं ना कहीं दर्शन का समय बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकता है। वहीं अगर आप भक्त ये सोच रहे हैं कि माता रानी के भवन पर आप आएंगे और रात के समय रुक जाएंगे नवरात्रि में, तो ये इतना ज़्यादा आसान तो नहीं होने वाला है। आप भक्तों बता देना चाहता हूँ, अगर भीड़ बहुत ज़्यादा आती है यात्रा पर तो कहीं ना कहीं रुकने में भक्तों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कोशिश करें, अगर आप धर्मशाला में रुकना चाहते हैं, आपके पास कोई भी बुकिंग नहीं है, तो शाम को लगभग चार बजे तक आप कैसे भी करके भवन या फिर अर्धकुंवारी जहां पर भी रुकना चाहते हैं आप पहुंच जाएं। उसके बाद तो धर्मशाला फुल हो जाएगी, पाँच मिनट भी नहीं लगते धर्मशाला को भरने में। रही बात कंबल की, तो कंबल तो निःशुल्क मिलते हैं, पर उसके लिए लाइन भी लगभग तीन तीन चार चार घंटे लंबी लग जाती है। अगर हो सके तो आप अपने साथ बैग में कंबल लेकर आएँ या फिर ठंड के कपड़े लेकर आएँ, जिससे कि आप कहीं रात बिता सकें अगर आपको जगह मिल जाती है। तो ये कहीं ना कहीं काफ़ी बड़ी बात होगी आप भक्तों के लिए जो कि माता रानी की पवित्र यात्रा करने आ रहे हैं, दर्शन करने के लिए आ रहे हैं। माता रानी के भवन पर भव्य नज़ारा देखने के लिए मिलता है, यात्रा पर भी आपको पवित्र नज़ारा देखने के लिए मिलता है। और ये वो नज़ारा होता है जो कि साल में सिर्फ दो बार ही देखने के लिए मिलता है, जब माता रानी के पवित्र नवरात्रे शुरू होते हैं। चाहे आप बात करें अप्रैल में, चाहे आप बात करें अक्टूबर सितंबर में जब नवरात्रि आते हैं, दोनों ही समय ऐसी भव्य सजावट आपको देखने के लिए मिलती है। यही बड़ा कारण है कि लाखों की तादाद में श्रद्धालु आते हैं देश विदेश से माता रानी के पवित्र दर्शन करने के लिए। आपको बाकी सभी सुविधाएं मिल जाती हैं, जैसे कि बैटरी कार, हेलीकॉप्टर की सुविधाएं। हालांकि ये सुविधाएं भी अगर ऑनलाइन माध्यम की बात करी जाए तो सभी पहले ही फुल हो चुकी हैं। बिल्कुल सही सुना आपने, अगर आप पैदल यात्रा करेंगे तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है। वहीं घोड़े खच्चर पिट्ठू पालकी की सेवाएं भी आपको पूर्ण रूप से यात्रा पर मिल जाएगी। तो माता रानी की पवित्र यात्रा पर आने के बाद में आपको ऐसी सुविधाओं का सामना नहीं करना पड़ेगा कि आपको घोड़े पालकी भी नहीं मिल रहे हैं। हालांकि बैटरी कार की सुविधाएं लेने में अगर आप ऑफलाइन टिकट लेने की सोच रहे हैं तो आपको घंटों लग सकते हैं, हो सकता है शायद ही आपको मिले। वहीं हेलीकॉप्टर की बुकिंग तो आप भूल ही जाइए, नहीं मिल पा रही है हेलीकॉप्टर की बुकिंग किसी भी भक्त को। भवन पर रुकने के लिए चाहे आप बात करें रूम या डोरमेट्री की, वो पहले ही फुल हो चुके हैं, किसी भी भक्त को शायद ही बुकिंग मिल पाई हो। तो उम्मीद करता हूँ कि आप भक्तों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप भक्तों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, वीडियो को बाकी भक्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, ये भी बताना ना भूलें कि आप भवन पर दर्शन करने के लिए कब जा रहे हैं। और अगर आप नवरात्रों में जा रहे हैं तो ज़रूर कमेंट में बताएं। माता ने आप भक्तों की यात्रा सफल करे, संपूर्ण करे, यही मैं कामना करता हूँ। वहीं अगर आप चाहते हैं रोजाना ताज़ा तस्वीरें और पिंडी रूपी दर्शन प्राप्त करना तो आप हमें Instagram और Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आपकी स्क्रीन पर भी मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।